जरिया के सुदामाडी थाना शेत्र के मुखल बने इस्ते तश्रीव मंदिर के पास तालाब से राजा चक्रवर्ती का शब बरामत हुआ है चार दिनों से लापता था मिरतक चक्रवर्ती सुदामाडी पोलेस जांस में जुट गई है तालाव से राजा शुक्रवर्ति का शब बरामत किया गया तो तालाव से राजा शुक्रवर्ति का शब बरामत हुआ है आपको बता दें कि चार दिनों से लापता था में तक और आज उसका उसका शब मिला है ज़रिया के एक तालाव से मुझाला आपसे राजा चुक्रवर्ति का श्रब बरामत किया गया है चार दिनों से वो लापता था और आज उसके श्रब मिलने से आसपास के जो लोग हैं जो स्थानी लोग हैं उनमें देश्वत फैल गई है और अंकित हमारे समवादाता फोन लाइन से जुड़ गया है अंकित तालाब में राजा चुक्रवर्ति का श्रब बरामत हुआ है चार दिनों से लापता था मिल तक क्या इस बाबत कोई और जानकारी मिल पाई है बिल्कुल जो सनास है तो अभी पुलीज जो है कि सबसे पहले जो राजा चक्रवर्ति के परिजन का काना है कि वो चार दिन से लापता था और उसके फोन पर किसी का फोन आया था जिसके बाद वो घर से निकला और उसके बाद घर वापस नहीं गया चार तिम तक तलाज करती रहे पूरे परीजन इदर उदर नहीं मिला तो लाज जाकर के उस सुदामदी शानावा गुंस को भी की रिपोर्ट लिखाई और आखले आज सुबह उसका सौफ जब तलाब से मिला है तो पूरे इलाके में संसर्णी फैल गई है परीजन का काना है कि जो यूऊक का मुवाइल हो अभी तक ने मिला है फिलाल सुदामदी पूलिस जो है तो को कपजे मessä लेकर पॉस्माटा में भेश दिया और उस मुवाइल की तलाज कर रही है जो राजा चक्रवर्ती का मोबाइल था, मोबाइल मिलने के बाद ही किलियर हो पाएगा कि पूरा मामलक क्या है शुक्रियां के तमाम जानकारी के लिए तो तालाब से राजा चक्रवर्ती का शब बरामद हुआ था और चार दिनों से वो लापता था प्रेस करें बेल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा